हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 33 करेंगे, जो कि class 6 की है और विषय है विज्ञान। ये वर्कशीट 12 फरवरी 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट, भोजन के घटक। आज की वर्कशीट में हम रिवीजन करेंगे और कुछ क्वेश्चन आंसर को सॉल्व करेंगे। देखो क्वेश्चन नंबर 1 क्या कहता है, प्रत्येक में सही विकल्प चुनिए। डैश की कमी से रिक्टस होता है। किसकी कमी से? प्रोटीन, आयोडीन, विटामिन ए और विटामिन डी। तो हम लिखेंगे विटामिन डी की कमी से रिक्टस रोग होता है। क्वेश्चन नंबर 2, पानी महत्वपूर्ण है। पानी क्यों महत्वपूर्ण है? हड्डियों के निर्माण के लिए, त्वचा के लिए, सही दृष्टि के लिए या पदार्थों के आवागमन के लिए। तो हमने पिछली वर्कशीट में देखा था कि पदार्थों के आवागमन के लिए पानी की जरूरत होती है, तो हम लिखेंगे पदार्थों के आवागमन के लिए। प्रश्न नंबर 3, जब खाना लपेटने वाला कागज़ तेलीय या पारभासी हो जाता है तो खाने में प्रोटीन, आयरन, चीनी या वसा क्या है? बेटा देखो, तेल से चिकना हो गया तो चिकनी, चिकने पदार्थ कौन से होते हैं? चिकने पदार्थ होते हैं वसा। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, वसा। अब हम आगे क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। ताजे फल सब्जियां एक महत्वपूर्ण स्रोत है किसके? देखो ताजे फल और जो सब्जियां हैं वो एक महत्वपूर्ण स्रोत है किसके लिए? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन्स या वसा। तो क्या होता है ताजे फल और सब्जियों में? विटामिन्स। क्या लिखेंगे हम? विटामिन्स, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 5, रतौंधी डैश की कमी से होता है। Vitamin A, vitamin B, vitamin C और विटामिन डी। तो रतौंधी रोग विटामिन ए की कमी से होता है। रतौंधी रोग किसकी वजह से होता है? विटामिन ए की कमी की वजह से, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6, बर्गर, नूडल जैसे फास्ट फूड खाने से क्या होता है? अब बर्गर, नूडल्स और, अ, फास्ट फूड खाओगे तो क्यों मना किया जाता है? क्योंकि उनमें कोई हेल्दी चीज़ नहीं होती है। उससे क्या होगा, कोई भी न्यूट्रिएंट हमें नहीं मिलता है और क्या हो जाता है, मोटापा बढ़ जाता है। तो आंसर 6 का आंसर क्या हो जाएगा? डी, मोटापा। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो क्या कहा गया है, आइए यहाँ पे करते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट। देखिए यहाँ पे हमें मैच करना है। देखो यहाँ पे हमें क्या करना है, मैच करना है। तो आइए करते हैं। मक्खा और वसा, जैसे मक्खन में क्या होता है, मक्खन में क्या होता है, वसा होता है, वैसे सब्जियों में क्या होता है, विटामिन। हम यहाँ लिख देंगे विटामिन। यहाँ पे हमें रिलेशन बनाना है, जिस तरह से मक्खन और मक्खन किस में होता है, देखो मक्खन में क्या होता है, वसा होता है, बहुत ज़्यादा फैट होता है, उसी तरह सब्जियों में क्या होता है, विटामिन। प्रोटीन क्या करता है, शरीर की वृद्धि करता है। प्रोटीन क्या करता है, शरीर की वृद्धि करता है। तो विटामिन क्या करता है, प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। क्या करता है, प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, ठीक है। प्रतिरोधक क्षमता क्या होता है, शरीर में रोगों से लड़ने की क्षमता, तो हम इसे क्या कहते हैं, प्रतिरोधक क्षमता। आयोडीन की कमी से क्या होता है, घेंघा रोग। आयोडीन की कमी से क्या होता है, घेंघा रोग होता है। तो आयरन की कमी से कौन सा रोग होता है, अरक्तता या एनीमिया बोलते हैं, ठीक है, अरक्तता।
ठीक है, आयोडीन की कमी से घेंगा होता है, तो आयरन की कमी से कौन सा रोग होता है? अरक्तता। मरास्म ये क्या है? प्रोटीन की कमी से होने वाला रोग है। मरास्मस क्या है? प्रोटीन की कमी से होने वाला रोग है। तो स्कर्वी किसकी कमी से है? विटामिन सी की कमी से। तो हम लिखेंगे विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी। तो ये हो जाएंगे यहाँ पे मैच, हम इनको करेंगे। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ध्यान से करना है बेटा, देखो यहाँ पे हमें संबंध बताना है कि जो इन दोनों का है वही नेक्स्ट दोनों का होना चाहिए। ठीक है, अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो क्या कहा गया नेक्स्ट क्वेश्चन में, प्रोटीन बच्चों को अधिक मात्रा में क्यों लेना चाहिए? देखो प्रोटीन क्यों लेना चाहिए? प्रोटीन क्या होता है? बॉडी बिल्डिंग, मतलब शरीर के निर्माण करने में सहायता होता है। तो जो बच्चे हैं, बढ़ते बच्चों को तो शरीर का निर्माण हो रहा है ना, देखो उनके साइज में बढ़ रहा है, उनके शरीर की हड्डियाँ बढ़ रही है, उनका मांसपेशियाँ बढ़ रही है उनके शरीर में ना, तो इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन बच्चों को खाना चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पे बात आती है कि प्रोटीन किन में होता है, तो जो दालें होती है, हरी सब्जियाँ होती है, उनमें भर भर के प्रोटीन होता है। अंडा, फिश है ना, अगर नॉन वेज खाते हैं तो फिश, इन सब में क्या है, बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है और आपको ये सब खाना चाहिए। ठीक है, अपनी हेल्दी डाइट आपको लेनी चाहिए। तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। तो देखिए क्या होगा बेटा आंसर, बढ़ते बच्चों के लिए प्रोटीन बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि, या बच्चों के लिए लिख दीजिएगा, क्योंकि हड्डियों, मांसपेशियों के निर्माण और स्वस्थ त्वचा को बनाए रखने के लिए आवश्यक है। किसके लिए? हड्डियों के और मांसपेशियों के निर्माण तथा त्वचा जो है उसको स्वस्थ बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण है। और बच्चों को कुपोषण से, मतलब उनमें कमी होती है ना, उसको बचाने, उससे बचाने के लिए भी प्रोटीन बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो क्या हो जाएगा आंसर, बच्चों को प्रोटीन बहुत महत्वपूर्ण है, क्यों? हड्डियों, मांसपेशियों के निर्माण तथा स्वस्थ त्वचा को बनाए रखने के लिए आवश्यक है तथा बच्चों को कुपोषण से बचाने के लिए प्रोटीन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। तो आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.